नमस्कार, welcome to bihar civils. मेरा नाम है Alok Singh. तो देखिए, BPSC के जो प्रेजेंट चेयरमैन हैं अतुल प्रसाद, जो काफ़ी सारे रेवोल्यूशनरी स्टेप ले रहे हैं BPSC में इम्प्रूवमेंट लाने के, BPSC के एग्ज़ाम में इम्प्रूवमेंट लाने के लिए। ठीक है, तो जब से ये पिछले साल से बने हैं चेयरमैन, उस वक्त से काफ़ी सारे चेंजेज हमें BPSC के एग्ज़ाम में देखने को मिला है और अभी भी कंटिन्यू है, जो कि एक पॉजिटिव चेंज है और welcome भी करना चाहिए। क्योंकि देखिए, का जो हमारे स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम्स हैं दूसरे स्टेट्स के, उन्होंने अपने सिलेबस में कहीं ना कहीं यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का सिलेबस जो है वो इंक्लूड कर रखा है, और जिससे क्या होता है कि एक जो कंपटीशन है वो फेयर होता है और हमें ब्रॉड पर्सपेक्टिव मिलता है अपने एग्ज़ाम में लिखने के लिए, एक सही कंपटीशन। अदरवाइज़ हमारा जो सिलेबस था BPSC का वो बहुत ही नैरो था, बहुत ही बिल्कुल अलग ही था, हर सिलेबस बिल्कुल ही मिलता जुलता नहीं था। तो देखते हैं क्या फॉर्मेट रहेगा, क्या बदलाव किए गए हैं, इससे पेपर कैसा रहेगा, इस पे हम बात करते हैं। तो आगे बढ़ने से मैं पहले कहूँगा कि आप अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करिएगा। तो देखिए, सबसे पहले ये बात मैं कंफर्म कर दूं कि अभी तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, सिलेबस में बहुत ज़्यादा कुछ भी चेंजेस नहीं है। सिर्फ सिलेबस में ये चेंजेस हैं जो कि पिछले साल आपने हमें देखने को मिला था, यानी 2022 में देखने को मिला था कि ऑप्शनल पेपर को लेकर, ठीक है, ऑप्शनल पेपर को एक तरह से सिर्फ क्वालिफाइंग कर दिया गया है और जो ये एमसीक्यू के फॉर्मेट में कर दिया गया है ऑप्शनल पेपर को, और एक एसे राइटिंग जो है एसे पेपर इंक्लूड कर दिया गया है हमारे सिलेबस में। बाकी जो सिलेबस है मॉडर्न हिस्ट्री, करंट स्टैटिस्टिक्स जो जी एस वन में, जी एस टू में, polity, Indian economy and geography of India, the role of impact of science, science and tech, ये सब जो सिलेबस हैं ये सब अभी भी प्रेजेंट हैं। ये जो हिंदी का जनरल हिंदी जो आपका एक क्वालिफाइंग लिया जाता है, ये सब भी प्रेजेंट है। तो सिलेबस एज it is है और इसमें बस फॉर्मेट का चेंजेस हमें देखने को मिल रहा है। तो BPSC के वेबसाइट पे ये फॉर्मेट दिया गया है, मॉडल दिया गया है कि किस तरह से हम आपको मेंस के जो एग्ज़ाम होगा उसमें आपसे हम सवाल पूछेंगे। ये पूरा आपका फॉर्मेट दिया गया है जीएस पेपर वन, जीएस पेपर टू और एसए पेपर का। तो मैं एक एक करके आपको मैं बता देता हूँ।
चलिए तो पहली बात करते हैं जीएस पेपर वन। तो मेंस के एग्ज़ाम में आपको पता होगा जीएस पेपर वन होता है, जीएस पेपर टू भी होता है। तो जीएस पेपर वन में modern history, current current affairs, ठीक है, और स्टैटिस्टिक्स होता है। तो इसी तरह से यहाँ पे आप देखिए, अब पेपर में जो क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, जनरल स्टडीज़ वन है, इसमें से तीन सेक्शन रहते हैं, ठीक है। पेपर में तीन सेक्शन में यहाँ पे फॉर्मेट लाया गया है, मॉडल लाया गया है कि जो पह, पहला नंबर क्वेश्चन जो होगा वो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होगा। ये पैटर्न फिक्स कर दिया गया, या मॉडल फिक्स कर दिया है कि मैं आपको इसी तरह से ही क्वेश्चन प्रोवाइड करूँगा कि पहला जो क्वेश्चन इस तरह होगा, जो शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होगा, जो मॉडर्न हिस्ट्री से, ये मॉडर्न हिस्ट्री और इंडियन कल्चर से होगा, और इसके जो मार्क्स होंगे थर्टी एट मार्क्स के होंगे, ठीक है। ये बिल्कुल अब फिक्स्ड कर दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन में आपका और में रहेगा, या तो ये क्वेश्चन आप लिखिए डिस्क्रिप्शन क्वेश्चन रहेगा, ये ये तो शॉर्ट क्वेश्चन था और ये डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन रहेगा, और यहाँ भी ये भी मॉडर्न हिस्ट्री से ही आपसे सवाल रहेगा। तो या तो ये क्वेश्चन बनाइए या फिर ये वाला बनाइए, ठीक है। फिर अगला सवाल, अगला भी वैसे ही रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, यहाँ भी दो क्वेश्चन यहाँ पे रहेंगे और, और मैं यहाँ पे करके, तो आपको या तो ये बनाना है या तो ये बनाना है। ये सेक्शन वन की हम बात कर रहे थे। तो सेक्शन वन में हमने देखा कि इतने में से कितने क्वेश्चन को हमको बनाना ही कंपलसरी है, तो थ्री क्वेश्चन, ठीक है। ये यहाँ से तो जो शॉर्ट नोट्स बनाना है वो बनाना ही बनाना है क्वेश्चन नंबर वन में, और क्वेश्चन टू में दो, दो दिया है उनमें से एक बनाना है, तीन में भी एक दो दिया है एक बनाना है, तो तीन क्वेश्चन। सेक्शन टू में भी कुछ वैसा ही है, जैसे अब सेक्शन टू में करंट अफेयर्स से क्वेश्चन आएगा, current events of national and international events का। तो इसमें भी जो पहला होगा यानी क्वेश्चन नंबर फोर वो शॉर्ट आंसर होगा, फिफ्थ नंबर जो है वो डिस्क्रिप्टिव होगा। तो इन दोनों में दो क्वेश्चन होंगे और, और करके, ठीक है, कि इन, इन दोनों में से कोई एक आपको कंपलसरी बनाना ही होगा। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो यहाँ भी करंट इवेंट से एक में से, एक में से क्वेश्चन बनाना ही होंगे। यानी सेक्शन सेकंड देखें तो इसमें से भी तीन क्वेश्चन आपको कंपलसरी बनाने हैं, बनाने हैं इन द सेंस की लिखने हैं। आते हैं सेक्शन थर्ड में। तो सेक्शन थर्ड में आप देखोगे दो क्वेश्चन यानी कि चार क्वेश्चन रहेंगे और करके स्टैटिस्टिक्स से यहाँ पे सवाल जो पूछे जाते थे उसी तरह से स्टैटिस्टिक्स से ये सवाल यहाँ पे रहेंगे और, और में रहेंगे, या फिर आप ये बनाओ ये बनाओ ये, या फिर ये, मतलब कि सेक्शन दो, सेक्शन थर्ड से भी दो क्वेश्चन। यानी कि हमने जीएस पेपर वन में पूरा देखा, पहला सेक्शन वन से तीन प्लस सेक्शन टू से तीन प्लस सेक्शन थर्ड से दो क्वेश्चन, तो कितने क्वेश्चन बनाने हैं हमें, छः दो आठ क्वेश्चन बनाने हैं। पहले क्या फॉर्मेट हुआ करता था, पहले भी सेम ही तरह का फॉर्मेट हुआ करता था, लेकिन उसमें था कि आ, ये ये जो आप दे दिया कि इन दोनों में से और और करके, तो यहाँ पे रहता था कि ये जैसे सेक्शन थ्री दिया तो ये जो चार क्वेश्चन पूरा आपको दे दे, दे देगा, ठीक है, चार क्वेश्चन आपको पूरा दे देगा। इन चारों में से आप चूज़ करके कोई भी दो क्वेश्चन आपको बनाने हैं। लेकिन यहाँ पे दो वो ऐसे नहीं है, आपको फिक्स कर दिया है कि क्वेश्चन नंबर सेवन से भी एक बनाने हैं और क्वेश्चन नंबर आठ से भी एक बनाने हैं कोई, ठीक है। तो ये फॉर्मेट में थोड़ा सा चेंजेस हैं कि अब सारा कुछ फिक्स्ड कर दिया गया है कि हाँ भाई हम इस तरह का ही क्वेश्चन लेंगे। तो ये मॉडल यहाँ पे दिया गया। तो आठ क्वेश्चन जीएस पेपर वन से। अब आइए GS paper two general studies second में। अब देखिए चीज़ें सब कुछ उसी तरह से है, बस क्वेश्चन को जो है ना फिक्स कर दिया गया है, उसका फॉर्मेट जो है मॉडल वो फिक्स किया गया है यहाँ पे। बाकी चीज़ें उसी तरह से है, नंबरिंग या फिर मार्क्स देखें तो वही आ रहा है। तो इसमें से भी सेक्शन वन की, इसमें भी यानी जनरल जीएस पेपर वन में भी तीन सेक्शन होते थे, अभी भी हैं। जनरल जीएस पेपर टू में भी तीन सेक्शन हैं। जैसे कि सेक्शन वन की हम बात यहाँ पे कर रहे हैं तो यहाँ पे शॉर्ट आंसर पहले वाले में होगा थर्टी एट मार्क्स का ये। फिर बाकी दो क्वेश्चन, दो जो क्वेश्चन होंगे इसमें दो, इन दोनों में से लिखिए इंडियन पॉलिटी से, ठीक है। तो इंडियन पॉलिटी से डिस्क्रिप्टिव ये क्वेश्चन होगा ऑब्वियसली थर्टी एट मार्क्स का होगा। फिर क्वेश्चन थ्री से आप लिखिए कोई, इन दो इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन लिखिए, ठीक है। तो यहाँ से भी तीन क्वेश्चन। सेक्शन टू में भी वही है, शॉर्ट आंसर यहाँ पे। फिर क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स में देखिए दो दो क्वेश्चन दे दिए गए हैं, आप अपने चॉइस से ये क्वेश्चन लिखिए या फिर ये क्वेश्चन लिखिए, ये फिर या फिर ये। तो यहाँ से भी हमें एक दो तीन क्वेश्चन तो सेक्शन तीन से भी सेकंड से भी लिखने हैं। तो सेक्शन फर्स्ट से भी तीन क्वेश्चन, सेक्शन सेकंड से भी तीन क्वेश्चन। और पर क्वेश्चन कितने मार्क्स के हैं, थर्टी एट मार्क्स, ये भी ध्यान रखना है। सेक्शन थर्ड में क्या है, तो क्वेश्चन नंबर सेवन जो है शॉर्ट आंसर क्वेश्चन होगा, साइंस एंड टेक टेक पे यहाँ पे लिखा जाएगा। क्वेश्चन नंबर एट में आपको यहाँ पे दिया गया है दो क्वेश्चन रहेगा, the role and impact of science and technology in the development of India, ये डिस्क्रिप्टिव ऑप्शन, ये थर्टी सिक्स मार्क्स का होगा, ठीक है। और ये भी थर्टी थर्टी सिक्स मार्क्स का होगा। तो इन दोनों इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन यहाँ पे लिखना होगा, यानी कि सेक्शन थर्ड से भी दो क्वेश्चन लिखना होगा, एक तो ये हो गया और इन दोनों में से कोई एक, दो क्वेश्चन। तो कितने हो गए, सेक्शन वन से तीन, सेक्शन टू से तीन और सेक्शन थ्री से टू। तो यहाँ पे क्या हो गया, छः दो आठ, ठीक है। तो जीएस पेपर वन से भी आठ क्वेश्चन, जीएस पेपर टू से भी आठ क्वेश्चन। क्या पहले ऐसा ऐसा नहीं था? पहले भी ऐसा ही था, ठीक है। पहले भी आठ क्वेश्चन ही सॉल्व करने होते थे, लेकिन वही हमने आपको बताया कि जैसे अब यहाँ पे फिक्स कर दिया कि इन दोनों में से ही आपको कोई एक तो बनाना ही है। पहले था कि ये सेक्शन थ्री तीनों आपको ये क्वेश्चन दे देगा, बोलेगा कि तीनों में से दो क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करिए, ठीक है, तीनों में से। लेकिन अब है कि एक तो इस ये जो शॉर्ट आंसर वाला है उसको तो कंपलसरी आपको बनाना है, इसमें कोई ऑप्शन आपको नहीं है, आपके पास कोई चॉइस नहीं है कि शॉर्ट आंसर आप छोड़ोगे। तो शॉर्ट आंसर वाले को तो आपको हर सेक्शन में आप देख रहे हो कंपलसरी बनाने हैं शॉर्ट आंसर। आपको ऑप्शन दिया जा रहा है, इसमें इसमें ऑप्शन दिया जा रहा है बाकी क्वेश्चन जो कि आप या फिर ये बनाओ या फिर ये बनाओ। इतना टेंशन क्या लेने का, पहले का हम एक थोड़ा सा देख ही लेते हैं, ठीक है। तो 2021 का है सिक्सटी सिक्स्थ BPSC, हाँ सिक्सटी सिक्स्थ BPSC का जीएस पेपर टू का ये क्वेश्चन पेपर है पूरा। तो यहाँ पे देखिए शुरू में ही लिखा रहता है कि answer eight question selecting three each from section one, section two and two from section third. यहीं पे आपको लिखा दिख, दिख गया कि आठ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, सेक्शन वन से तीन क्वेश्चन, सेक्शन टू से सेक्शन वन सेक्शन टू से तीन क्वेश्चन और सेक्शन थर्ड से टू क्वेश्चन, बस इतना ही रहता है। और बाकी आपका क्वेश्चन जो है वो इस तरह से रहेगा। जैसे सेक्शन वन है, सेक्शन वन में वन टू थ्री फोर, जब अब ये फोर क्वेश्चन आपका दे, दे दिया गया है। अब इन फोर क्वेश्चन में से आपको कोई भी तीन क्वेश्चन चुन के लिखना था पहले, लेकिन अब आप आ, कोई भी नहीं है, अब फॉर्मेट कर दिया गया है कि चॉइस करना है तो बस वही दो क्वेश्चन में ही आपको चॉइस करना होगा, ऐसा फिक्स कर दिया गया आपका जो मॉडल होगा, ठीक है। यानी कि आप जब सिक्सटी एट्थ BPSC का मेंस दे रहे होगे या फिर 69th BPSC का मेंस दे रहे होगे तो वो मॉडल होगा। तो पुराना वाला ऐसा कुछ मॉडल था, यहाँ पे आप देख सकते हो। सेक्शन सेक्शन टू भी इसी तरह से है, ठीक है। तो BPSC के इतिहास में पहली बार अब एसे पेपर यहाँ पे पूछे जाएंगे, जिसका यहाँ पे आपको मॉडल दिख रहा है। तो एसे पेपर भी तीन सेक्शन में होगा, section one, section two, section three. तो यहाँ पे write any one essay out of given topics. तो कुछ टॉपिक्स दिए जाएंगे, जो भी दो तीन चार जो भी टॉपिक्स होंगे उनमें से किसी एक पर आपको एसे लिखना है। और दूसरा सेक्शन जो है उसमें भी उसी तरह से टॉपिक दिए जाएंगे, उसमें से किसी एक पे लिखना है। फिर थर्ड में भी उसी तरह से दिए, यानी कि आपको तीन क्वेश्चन यहाँ पे लिखना होगा। एसे पेपर में आपको तीन क्वेश्चन जो है वो कंपलसरी होगा और हर एक क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स का होगा, आप देख सकते हो यहाँ पे, ठीक है। हर एक क्वेश्चन हंड्रेड मार्क्स का होगा। यहाँ पे एक लास्ट में कुछ लिखा गया है, देखो बिहार स्पेसिफिक जो टॉपिक्स होंगे, the questions of this section will be in Devanagari script and it will be transliterated in Roman script.
तो सेक्शन थर्ड की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे एसे राइटिंग जो होगा, ठीक है, यहाँ पे जो बिहार स्पेसिफिक जो टॉपिक्स दिए जाएंगे वो देवनागरी स्क्रिप्ट में, ठीक है, यानी देवनागरी स्क्रिप्ट कौन सा है, हिंदी वाला जो हम लिखते हैं उसका जो स्क्रिप्ट है वो देवनागरी है, ठीक है। लेकिन it will be transliterated in Roman script, इसको रोमन स्क्रिप्ट में ट्रांसलेट किया जाएगा, इंग्लिश वाले में ट्रांसलेट किया जाएगा, ठीक है। तो ये सेक्शन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इस पर मैं आगे के वीडियो में इस पर जब क्लैरिटी आती है तो मैं और भी इस पर वीडियो में आपको बताऊंगा, ठीक है। तो कि यहाँ पे बेसिकली करना क्या होगा सेक्शन थर्ड में। और देखिए एसे पेपर का कोई सिलेबस नहीं होता है, ठीक है, कि इस फील्ड से आएगा, एसे कुछ पे भी आ सकता है। किस तरह के एसे आते हैं, अभी तक यूपीएससी के एग्ज़ाम में किस तरह के एसे आए हैं या फिर दूसरे स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम्स में किस तरह के एसे पेपर आते हैं और क्या-क्या उसमें किस तरह से लिखना होता है, इस पे मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊँगा, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो पे लाऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम मेन बताना चाह रहे थे आपको कि ये जो मॉडल चेंज किया गया है, जो फॉर्मेट चेंज किया गया है बीपीएससी का, ये समझिए एसे पेपर का जो फॉर्मेट दिया गया है, पहली बार एसे पेपर इंक्लूड किया गया है बीपीएससी में, इसका फॉर्मेट आपको हमने समझा दिया। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। तो चलिए फिर मिलते हैं bihar civils के अगले वीडियो में। Thank you for watching. जय हिंद।